जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है, इसमें आप बताइए कि मंगलवार के व्रत की संपूर्ण जानकारी, कि मंगलवार का व्रत जो है कैसे करें और कब से शुरू करने चाहिए। अगर महिलाएँ करना चाहती हैं तो उनको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और भी बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो में ही मिलेगी। संपूर्ण जानकारी आपको मंगलवार के व्रत से जुड़ी हुई मिलने वाली है, तो अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा आपके परिवार पर सदैव बनी रहे और मेरी जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। मंगलमुखी सदा सुखी। जो मंगलवार के व्रत रखते हैं, मंगलवार के व्रत रखने से क्या-क्या लाभ होता है, आज पूरी जानकारी डिटेल से देंगे। मंगलवार का व्रत रखने से आपके अंदर एक दृढ़ संकल्प लेकर आप किसी भी काम को करते हो वो पूर्ण होता है। जो व्यक्ति मंगलवार का व्रत रखता है उसके अंदर एक, उसके मन में एक स्थिरता आती है, मजबूतपन आता है और मंगल ग्रह का उसके ऊपर आशीर्वाद बना रहता है। और मंगल ग्रह को जिसने काबू किया वो वीर शिरोमणि की कृपा आपके ऊपर सदैव बनी रहती है। हनुमान जी महाराज की, हनुमान जी का व्रत रखने से मिलते हैं आपको अनगिनत लाभ। क्या महिलाएं रख सकती हैं, नहीं रख सकती, आज ये सारी डिटेल से आपको बताऊंगा। अगर आप मंगलवार का व्रत रखते हो तो मंगलवार के 21 व्रत या 11 व्रतों का संकल्प लेकर आपको टारगेट के प्रति कार्य करना चाहिए, शुरुआत करनी चाहिए। आपका अगर कोई टारगेट है, कोर्ट केस चल रहा है, कचहरी में कोर्ट है, विवाह में अड़चन आ रही है, या कहीं ना कहीं जमीनी विवाद चल रहा है, जमीन का रोला चल रहा है, या कोई आपके पति के साथ डिस्ट्रीब्यूट कार्य चल रहा है, या कई ऐसे विवादित कार्य जो हैं आपके चल रहे हैं, तो मंगलवार के 21 व्रत का संकल्प आप लेकर धारण कीजिए कि 21 व्रत मैं हनुमान जी के रखूंगी। क्या इस व्रत के अंदर क्या-क्या पालन करना है आप वो आपको बताते हैं। मंगलवार के व्रत के अंदर सबसे पहला पा-, पालन जो है वो आपको ब्रह्मचारी का करना है और अपने मन में स्थिरता रखनी है, मन में शुद्धि रखनी है। मन के अंदर किसी भी प्रकार का निंदा वक्त वाक्य आपके अंदर नहीं चलने चाहिए, किसी की भी निंदा नहीं होनी चाहिए। जब आप व्रत रखते हो तो आपको दान भी करना चाहिए। दान किस प्रकार का, जो इस हाथ से करो और इस हाथ को भी पता ना लगे, ऐसा दान करना चाहिए। पक्षियों के लिए भी दान करना चाहिए और जो खागर होते हैं, बेजार होते हैं, उनके लिए आपको गुड़ का दान करना चाहिए और गुड़ की बनी रेवड़ी का भी दान करना चाहिए आपको। इस प्रकार के अगर हो सके तो किसी को एक समय का भोजन का भी दान आप कर सकते हो। और अगर ये कार्य आपने, और किस मंत्र का जाप करना चाहिए, मंत्र का जाप जो है ओम हम हनुमते नमः, इस मंत्र की आपको 11 माला जिस दिन आप मंगलवार का व्रत रखते हो उस दिन आपको करनी चाहिए। कौन सा पाठ करना चाहिए? पाठ आपको या तो सुंदरकांड का पाठ करना चाहिए या फिर आपको 11 हनुमान चालीसा का पाठ जो है करना चाहिए। हनुमान चालीसा का पाठ में कोई त्रुटि ना हो या सुंदरकांड के पाठ में कोई त्रुटि ना हो, उसके लिए हमने कल एक वीडियो बनाई है, आप उसको जरूर देख लेना, जिससे आपको पूर्ण रूप से जानकारी मिल जाए कि हम कई बार पाठ करते तो हमारे किस प्रकार की त्रुटियां हम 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 कर देते हैं।
कर देते हैं और फल
अब क्या खाएं क्या ना खाएं, ये भी बहुत मन के अंदर आपके चलता होगा। मंगलवार के व्रत में मीठे का सेवन करना चाहिए। मीठे के सेवन से ही हनुमान जी शीघ्र प्रसन्न होते हैं। जब आप मंगलवार का व्रत रखते हो तो आपको दो मोतीचूर के लड्डू और दो तुलसी दल का भोग आपको हनुमान जी को अर्पण जरूर करना चाहिए। नहीं तो दो थोड़े से चने और गुड़ का भोग भी आप हनुमान जी को अर्पण कर सकते हो अगर मोतीचूर के लड्डू नहीं कर पाते हो। फिर आप अपने लिए क्या बनाएं? आप अपने लिए आप कोई भी हलवा बना सकते हो, जैसे कि हलवे का सेवन कर सकते हो, मीठे चावलों का भी सेवन कर सकते हो, गुड़ वाले गुड़ वाले मीठे चावलों का सेवन कर सकते हो, मीठे रोटी भी बना सकते हो, चीनी के पराठे भी बना सकते हो, मान लो मीठे का कुछ भी सेवन कर सकते हो।
रोटी।
और उसके बाद आपने जब सूर्य जब अस्त हो रहा होने वाला हो तभी इस इसको आपने खोल लेना चाहिए व्रत को। आपने क्या करना चाहिए, आपने जल लेना चाहिए और आपकी जो थाली है, जब आपने अपनी थाली निकाली, उस थाली को ग्रहण करने से पहले आपको गौ ग्रास निकालना चाहिए। और आपके व्रत, जब व्रत की रोटी बने, जो व्यक्ति बनाए वो भी बुद्ध मानो शुद्ध हो, पवित्र होना चाहिए, शुद्ध होना चाहिए। अगर कोई लेडीज बना रही है तो राज सवल्य के समय पर हनुमान जी के भक्त के लिए आप भोजन नहीं बना सकती हो। अब उसके बाद आपने जल लेना है, एक लोटा लेना है भर के, और ये कहना है कि हे बालाजी महाराज, आपकी इच्छा के अनुसार अपने दृढ़ संकल्प को पूर्ण करने के लिए मैंने ये व्रत रखा है। हे बाबा, मेरे व्रत में अगर पूर्ण दिन में मैंने किसी भी प्रकार की कोई भी त्रुटि की हो, मंत्रहीन, तंत्रहीन, यंत्रहीन, हे बाबा मेरी पूजा को स्वीकार कीजिए। हे बाबा मैं इस भोजन को ग्रहण करूं ऐसी इच्छा प्रकट करती हूं आपके श्री चरणों में, मुझे आदेश दीजिए। तीन बार आपने अपनी थाली के ऊपर से ऐसे घुमाना है। घुमाने के बाद आपने उसी जल को जल के लोटे में छोड़ देना है और एक बोलना है ओम सीताराम। अब जब भोजन ग्रहण करो तो एक निवाला तोड़ो, तब आपने क्या बोलना है, राम लक्ष्मण जानकी जय बोलो हनुमान की। तीन गस्से यही मंत्र बोलकर आपने ग्रहण करने हैं। आपका बड़े से बड़ा कार्य रुका हुआ हो, कोई अड़चन हो, इन 21 व्रतों में बाबा पूर्ण कर देंगे और आपकी हर मनोकामना पूर्ण हो सकती है हनुमान जी के व्रत से। हनुमान जी के व्रत रखने से आपको लेकिन अंदर शिष्टाचार बहुत जरूरी है, क्योंकि हनुमान जी मर्यादा में रहकर हर कार्य करते हैं। अब अगर मर्यादा से बाहर वो कभी गए ही नहीं, क्योंकि अगर मर्यादा से बाहर जाते तो लंका नहीं जलाते, लंका पति को ही जला देते। अगर वो मर्यादा से बाहर जाते तो हनुमान जी के पास बल की कोई सीमा नहीं है, आकार की कोई सीमा नहीं है, ज्ञान की कोई सीमा नहीं है उनकी। और वो सिर्फ ये देखते हैं कि मेरे व्रत, मेरा जो भक्त है वो किस प्रकार की मेरे प्रति सेवा कर रहा है, उसने जो व्रत रखे हैं उसके मन में किस प्रकार की इच्छा है। निर्मल हृदय में वास करते हैं हनुमान जी बाबा। आप हनुमान जी महाराज का व्रत रख रहे हो, सच्चे मन से कीजिए। और जो गौ ग्रास आपने निकाला है, हो सके अपने अन्न को खाने से पहले आप गौ ग्रास का दान दीजिए। अगर गौ नहीं तो कई बार संभव नहीं होता, कोई व्यक्ति फ्लैट में रहते हैं, कहीं कहीं रहते हैं, कोई दिल्ली, कोई नोएडा, कोई पता नहीं कहाँ कहाँ दूर दूर रहते हैं, फ्लैटों में, बिल्डिंगों में, वो कई बार नहीं कर सकते, तो आप निकाल के रखिए, भोजन ग्रहण कीजिए, क्षमा याचना कीजिए। क्षमा में सब कुछ चीज़ों का सहारा होता है। आप जाइए और गौशाला के नाम का वो निकाल दीजिए, गौशाला में जाकर दे आइए। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज। लास्ट में एक मंत्र ये भी बोलना कि मंत्रहीन तंत्रहीन यंत्रहीन हे बाबा, इस पूजा को स्वीकार कर लीजिए। जय माता।